सर्दियों में अपनाएं ये 15 घरेलू टिप्स राई स्केन की समस्या होगी दूर नाहीं रूखी तवचा नजर आएगी और नाहीं चहरे से निखार कम होगा नमबर एक गुलाब जल और ग्रीसलिंग की बराबर मात्रा ले और रात में सोते वक्त अपने चहरे पर लगाएं ध्यान रखिए लगाने से पहले चहरे को अच्छे से साफ कर ले फिर ग्लिसरिन और गुलाब जल को लगा ले इससे आपके इसकेन ड्राई नहीं होगी और मुलाइम बनी रहेगी इसके नियमित उपयोग से आपको बहुत फायदा मिलेगा नमबर दो तीन चम्मच दूद ले और दो चम्मच गुलाब जल ले दोनों को मिक्स करके रात में सोते वक्त चहरे पर रूई से लगाएं और चार-पांच मिनट बाद चहरे को धो ले इससे चहरे पर से जो गंदगी होगी वह साफ हो जाएगी चहरा सौफ्ट और चमकदार बनेगा नमबर तीन ठंड के मौसम में अपने चहरे पर सहद जरूर लगाएं चहरे को अच्छे से साफ कर ले फिर 10 से 15 मिनट के लिए सहद लगा कर छोड़ दे और फिर धोले ऐसा करने से चहरा सरदियों में भी खिल उठेगा इसकी इन ड्राइ भी नहीं होगी नमबर चार कच्चा दूध ले उसमें नारियल का तेल डाले फिर उसमें सहद मिलाएं इसको अच्छे से मिक्स कर ले मिक्स करने के बाद चहरे पर 20 मिनट के लिए हलके हाथों से मालिस करे और सुबे चहरे को अच्छे से धोले या टिप्स आपके चहरे को गोरा और बेदाग बनाएगा नमबर पांच दूध में हल्दी मिला कर चहरे पर लगाने से चहरे को बहुत फायदा मिलता है नमबर छे विटामिन E की कैपसूल और अलो विरा जेल को अच्छे से मिला ले फिर छोटे कंटेनर में भर के रख ले सुबह और रात के वक्त लगाए इससे आपके चहरे के दाग धब्बे साफ हो जाएंगे चहरा ड्राई नहीं होगा और सर्दियों के मौसम में भी आपके चहरे पे चमक बरकरार रहेगी नमबर साथ अगर आपकी इसकीन ड्राई है तो आपको सोने से पहले चहरे पर घी लगाना चाहिए घी चहरे को अंदर से हील करने के साथ लंबे समय तक मौस्चराईज करने में मदद करता है साथी ये ड्राई सकीन की समस्या जैसे खुजली और जलन को भी कम करता है नमबर आठ सर्दियों में हम अकसर गरम पानी से अपना चहरा धोते हैं जो कि ड्राई सकीन के लिए एक गलती हो सकती है दरसल गरम पानी से चहरा धोना सकीन पोर्ष से नमी छीन लेता है और इसे अंदर ये अंदर ड्राई कर देता है इसलिए सर्दियों में नॉर्मल पानी से अपना चहरा धोये नमबर 9 सर्दियों में तवचा की सबसे बड़ी दिक्कत इसकीन का रूखापन और वेजान होना इसके लिए जरूरी है कि आप ऐसे मॉस्चराइजर का प्रियोग करें जिसमें विटामिन E की मात्रा हो मॉस्चराइजर को दिन में कम से कम 3-4 बार प्रियोग करें नमबर 10 तवचा में नमी बनाए रखने के लिए जरूरी है कि रात को सोने से पहले हाथ पैर को धोए और किसी अच्छी क्रीम का इस्तिमाल करें वैसलीन पेट्रोलियम जली उन लोगों को छोड़कर सभी के लिए एक बेस्ट आप्सन है जिनकी तवचा पर मुहासे होते हैं नमबर 11 सर्दियों के मौसम में साबुन का प्रियोग कम से कम करना चाहिए अगर आपकी तवचा काफी ज़्यादा रुखी है तो इसक्रब करना भी बंद कर दें नमबर 12 रात को सोने से पहले नारियल तेल लगाना सबसे ज़्यादा फायदेमंद है नारियल तेल की आठ से दस बुदे अपनी दोनों हथेलियों में लेकर हथेलियों को रगड़ ले अब हलके हाथों से नीचे से उपर की तरफ चहरे की मसाज करे तेल पूरा सूख जाए तो दोबारा से इस प्रक्रिया को दोहराए अगली सुवए नहाने के साथ ही चहरा धोले नमबर तेरा अगर आपकी इसकीन सर्दियों में ज़्यादा ड्राई हो जाती है तो आधे केले को एक कटोरी में लेकर पेश्ट बना ले जब यह एक अच्छे पेश्ट में तबदील हो जाए तो इसमें एक चम्मच सहद मिला ले अब इस फेस पैक को चहरे पर लगाए पंदरा से तीस मिनट बाद चहरा धोले जब भी आप नहाते हैं उसके बाद त्वचा पर एक प्रकृतिक मौस्चराइजर अच्छी तरह से मालिस करें ग्लिसरेन, नीबू और तीन चारबून गुलाब जल मिलाकर एक मिस्रड बना ले और इसे एक सीसी में भरकर रख ले रोजाना इस मिस्रड को रात को सोने से पहले चहरे और सरीर पर लगाए और सुबह उठकर हलके गुलूने पानी से नहा ले वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक सेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले बिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ लव यू और टेक केर